नमस्का दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल आयर विज्ञान समधान में आपका स्वागत है दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि ऐसा क्या है जो आपको बिमार बना सकता है दोस्तों हल्दी मिश्रेंट के साथ दूद पीने की सलाह दी जाती है और ऐसे कई काम है जब आपको हल्दी के साथ दूद पीने की सलाह दी जाती है हल्दी वाला दूद जी हाँ आपने कई बार सुना होगा कि हल्दी वाला दूद पी लीजिए लेकिन क्या आपको पता है कि हल्दी वाला दूद पिने से कई तरह के नुकसान हो जाते है आप ये मज़ सूचेगा कि इससे सिर्फ नुकसान ही होते है ये जाधा तर फाइदे मंद ही होता है लेकिन जो समस्या हम बताने जा रही है उनका थोड़ा सा विशेश ध्यान देना चाहिए तो आईए जानते हैं कैसे हल्दी वाला दूद हो सकता है थोड़ा सा नुकसान दाए गोल्ड ब्लेडर यानि कि पिताश्या में समस्या पैदा कर सकता है हल्दी वाला दूद अगर आपको पिताश्य से जूड़ी कोई समस्या है तो हल्दी वाला दूद आपकी समस्या को और बढ़ा देगा अगर आपकी पित की थैली में स्टोन है तो आपको हल्दी वाला दूद नहीं पीना चाहिए ब्लीडिंग प्रॉब्लम अगर आपको bleeding problem है तो हल्दी वाला दूद आपको नुकसान पहुँचा सकता है ये blood clotine की प्रक्रिया को कम कर देता है जिससे bleeding की समस्या और अधिक बढ़ सकती है मदुमे की स्थिती में कैसे नुकसान देता है हल्दी वाला दूद हल्दी में एक रसायनिक प्रदात करक्यूमिन पाया जाता है जो blood sugar को प्रभावित करता है ऐसे में अगर आपको मदुमे है तो हल्दी वाला दूद पीने से परहेज करना ही बहतर होगा नपुन सकता का कारण बन सकता है हल्दी वाला दूद हल्दी टेस्टोस्टेरोन के स्थर को कम कर देती है इससे स्पंप की सकरिता में कमी आ जाती है अगर आप family प्लान कर रही है तो कोशिश कीजिए कि हल्दी का सेवन सेमित रूप से करें iron का अवशोशन हल्दी का बहुत अधिक सेवन करने से आईरन का अवशोशन बढ़ जाता है जिन लोगों में पहले से या आईरन की कमी है उन्हें बहुत सू समझकर हल्दी का सेवन करना चाहिए सरजरी के दोरान जैसा कि हम पहली ही बता चुके हैं हल्दी खून का थक्का जमने नहीं देता जिसकी वज़ा से खून का स्राव बढ़ जाता है अगर आपके सर्जरी हुई है या फिर होने वाली है तो इस दोरान आप हल्दी वाला दूद मत पीजिए तो जाना आपने हल्दी वाले दूद के ये छोटे मोटे नुकसान आपको ह सकते हैं तो दोस्तों ऐसे स्थिति में आप हल्दी वाले दूद का सेवन ना करें इसी के साथ ही दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिये अपने दोस्तों रिष्टेदारों के साथ share कीजिये और सब्सक्राइब कीजिये साथी साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि निया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सकें धन्यवाद दोस्तों